हिंद स्टूडेंट, अगर आपको Coast Guard का एग्जाम देना है तो इस वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। साथ ही साथ इस प्रकार की जितनी भी वीडियो हम डालेंगे आपको सभी को देखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपके एग्जाम में Coast Guard में जो जीके वाला सेक्शन होता है उसमें सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आता है वो Current Affairs से आता है। लगभग तीन से चार क्वेश्चन आते हैं और ये तीन चार क्वेश्चन कहने को तीन चार क्वेश्चन है, आप तो पॉइंट फाइव से भी पीछे हो सकते हैं, पॉइंट फाइव से भी आप मेरिट लिस्ट में नहीं आ सकते हैं। तो तीन चार क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हमने सोचा है कि पिछले चार से पाँच महीनों का जो Current Affairs है मैं उसको दस दस क्वेश्चंस कर करके आपको प्रैक्टिस करा दूंगा। इसमें सिर्फ मैं mock test लूँगा और आपको चेक करना है कि दस क्वेश्चंस में से आपका कितना सही होता है। तो पिछले लगभग नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, इतने महीने का मैं आपका मार्च के लास्ट में एग्ज़ाम होने की संभावना है। तो अभी जैसा नोटिफिकेशन आएगा देखा जाएगा, मार्च लास्ट या अप्रैल में हो सकता है कि हो एग्ज़ाम। तो इसके पहले का जो तीन चार महीना मैंने गिनवाया है उन सभी के दिनों का जो सबसे इंपॉर्टेंट Current Affairs का सेक्शन है वहाँ से मैं आपका टेस्ट लूँगा। अगर आप इस टेस्ट में बेहतर करते हैं तो समझिए कि आपका Current Affairs का तैयारी बिल्कुल सही है। और जो क्वेश्चन आपको नया लगेगा उसको आप ज़रूर लिखिएगा, आपको पता नहीं होगा, आपका गलत हो जाएगा, तो आप उसको ज़रूर लिखिएगा, है ना। तो चलिए प्रैक्टिस शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि स्वास्थ्य सूचकांक दो हज़ार इक्कीस में निम्न में से किस राज्य को लगातार चौथी बार प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। तो यहाँ पर अगर बात करेंगे ऑप्शंस की तो आपके हिसाब से क्या ऑप्शन सही होगा? आपके सामने चार ऑप्शंस हैं, मान के चलना है कि यही क्वेश्चन एग्जाम में आ गया तो आप क्या करेंगे। तो अगर आपको पता है कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक केरल सही है तो बिल्कुल सही है। देखिए इस सूचकांक में केरल पहले स्थान पर, तमिलनाडु दूसरे स्थान पर और तेलंगाना तीसरे स्थान पर। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किस देश की सरकार ने हाल ही में आगामी तीन वर्षों यानी कि दो हज़ार पच्चीस तक देश में सभी परमाणु ऊर्जा संयंत्रों को बंद करने की घोषणा किया है? तो यहाँ पर ऑप्शन क्या हो सकता है आपके हिसाब से बताइए। अगर आपको लग रहा है कि ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल सही है, बेल्जियम। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि विश्व ऊर्जा सॉरी विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय महामारी तत्परता दिवस का आयोजन निम्न में से किस दिन किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय महामारी तत्परता दिवस का आयोजन कि निम्न में से किस दिन किया गया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सत्ताईस फरवरी, ठीक, सत्ताईस दिसंबर। देखिए अब आपका तीन क्वेश्चन हो गया, आप देखते रहिएगा कि आपका कितने क्वेश्चन सही हो रहा है ना। अच्छा, इसमें अगर ज़्यादातर आपका क्वेश्चन गलत होगा तो हताश नहीं होना है, मैं इतना प्रैक्टिस करा दूंगा आपको ना कि आपके क्वेश्चन जो है कि मजबूत हो जाएंगे Current Affairs. अगला है कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी यूएनएससी में कितने नए अस्थायी सदस्यों का चयन किया गया? नए अस्थायी सदस्य, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी पाँच। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने एक हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण किया है? उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आपका सही होना चाहिए। हाइपरसोनिक का मिसाइल परीक्षण जो किसने किया है?
तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? उत्तर कोरिया। देखिए इस प्रकार के क्वेश्चंस को ना आप ऑप्शन से एलिमिनेट भी कर सकते हैं। देखिए नेपाल तो करेगा नहीं, सिंपल सी बात है। भूटान भी छोटा सा देश है, हाइपरसोनिक की बात है तो या तो बांग्लादेश कर सकता है, लेकिन बांग्लादेश की भी उत्तर कोरिया के सामने कम पॉसिबिलिटी की होगा। तो इसीलिए ऑप्शंस को थोड़ा सा एलिमिनेट करिएगा जब आपको क्वेश्चन नहीं समझ में आएगा। तो ऑप्शन को देखते ही लग रहा है कि हाँ उत्तर कोरिया जैसे इस प्रकार का देश है जो कि मिसाइलों का परीक्षण करता रहता है, तो हाइपरसोनिक का यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए। अगला एक 1971 के युद्ध में शामिल नौसेना के किस तत्कालीन वाइस एडमिरल का 100 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? 100 वर्ष की उम्र में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है एस एच शर्मा। अगला क्वेश्चन देखिए आपके एग्जाम में आ सकता है कि केंद्र सरकार ने जनगणना 2021 को निम्न में से कब तक के लिए स्थगित करने का फैसला किया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी है सितंबर 2022। देखिए ये जो जनगणना है 2021 में ही होना चाहिए था, लेकिन इसका जो इसको डिले कर दिया गया है और ये सितंबर 2022 तक के लिए स्थगित किया गया है। अगला देखिए ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है, विश्व ब्रेल दिवस यानी वर्ल्ड ब्रेल डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? एक तो दिवस से क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर पूछता है, यानी कि डे से क्वेश्चन पूछता है, और डे में साथ ही साथ वो क्वेश्चन जरूर पूछता है जो करंट अफेयर के दौरान बीता हुआ, मतलब जल्दी के ही दो तीन महीने का जो दिवस वाला दिन है, दिवस वाला क्वेश्चन है, वहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने की संभावना है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, विश्व ब्रेल दिवस जो है कि चार जनवरी को मनाया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जिसको आईएमएफ के नाम से जानते हैं ना, ने हाल ही में किसे नए अर्थशास्त्री के रूप में नियुक्त किया है? तो ऑप्शन नंबर क्या हो सकता है आपके? जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी है पियरे ओलिवियर गौरिंच, इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि भारत और किस देश की नौसेना ने हाल ही में अरब सागर में पासिंग एक्सरसाइज किया है? देखिए लास्ट क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, क्योंकि देखिए रूस जो है कि इस समय ट्रेंडिंग में है, न्यूज़ में है, तो ये क्वेश्चन आ सकता है भारत और किस देश ने नौसेना में, किस देश की नौसेना ने हाल ही में अरब सागर में पासिंग एक्सरसाइज किया है? तो किस देश के? भारत और रूस ने। तो रूस और यूक्रेन के बीच अभी लड़ाई चल रहा है, युद्ध चल रहा है, तो रूस से संबंधित क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट यहाँ पर हमने दस क्वेश्चन आपको कराया और उम्मीद है कि दस में से एटलीस्ट आपका सात या आठ क्वेश्चन सही होगा। कितने क्वेश्चन आपके सही हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपके क्वेश्चन ज़्यादा गलत हैं तो आप बिल्कुल हतोत्साहित नहीं होंगे, आप जुड़े रहेंगे हमसे और हम आपका इंप्रूवमेंट कर देंगे एग्जाम होते होते। मिलेंगे अगली वीडियो में। चैनल पर अगर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। और एक चीज़ लास्ट में जो कहना था कि टेलीग्राम से आप जरूर जुड़िए the Sudheer Pandey search करके, क्योंकि इन क्वेश्चंस को मैं टेलीग्राम पे भी भेजता रहता हूं ताकि आपका वहां पर भी रिविजन होता रहे। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।